Hello everyone, welcome to result Guru. आज मैं आपको बताने वाला हूं कि CODING DECODING के सवालों को बहुत ही आसान तरीके से बहुत कम समय में कैसे बनाया जा सकता है। विद इन थर्टी सेकेंड किसी भी सवाल को, कोडिंग के किसी भी सवाल को आप बना सकते हैं, भले ही वो सेंटेंस कोडिंग का सवाल ही क्यों ना हो। आइए मैं आपको दिखाता हूं एक सवाल। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैंने एक सेंटेंस कोडिंग का सवाल रखा है। यहां पे तीन सेंटेंसेस दिए गए हैं, you are good, good and bad, they are bad, और इन सभी के सामने में कोड दिए गए हैं। एक सेंटेंस में जितने वर्ड होते हैं उतने ही कोड इसके सामने भी होंगे। तीन वर्ड हैं तो सामने में तीन कोड हैं। अब आपको फाइंड करना है इनके बेसिस पे कि दे के लिए कोड क्या हो जाएगा। हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है दे के लिए कोड क्या होगा। अब जिस वर्ड का हमें कोड निकालना है हमें उस चीज पे फोकस रहना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आपसे अगर पूछा जाता कि बताओ आर के लिए कोड क्या होगा, तो आप क्या करोगे? जिस जिस जगह पे आर कॉमन है वहां वहां चेक करने की कोशिश करोगे। जैसे पहले में और तीसरे में आर कॉमन है, तो दोनों में जब आर कॉमन है तो इसके सामने कोड भी तो कॉमन होंगे ना दोनों में। तो पहले में और तीसरे में कॉमन कोड क्या है, तो दोनों में जब कॉमन चेक करेंगे तो एन ए ना, ये दोनों में कोड कॉमन है। जब एन ए कॉमन है इसका मतलब ये हुआ कि आर के लिए एन ए आंसर आ जाएगा, आंसर आर, आर के लिए एन ए कोड हो जाएगा। उसी प्रकार से अगर आपसे पूछ दे दे के लिए कोड क्या होगा, तो जब दे को निकालने जाएंगे तो देखते हैं दे कितनी जगह कॉमन है। जितनी जगह जो कॉमन होगा उसके लिए कोड उतनी बार आएगा। जैसे आर दो बार था तो दो बार कोड आ गया। उसी प्रकार से दे कितनी बार है ये हमें चेक करना पड़ेगा। तो दे यहां है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, मतलब दे केवल एक बार है। अब देखो जब ऐसा सवाल आता है कि वो कहीं कॉमन है ही नहीं, जैसे दे इस वाले सवाल में सिर्फ यहां है, इसके अलावा कहीं नहीं है, तो नॉर्मली लोग क्या करते हैं इस सवाल को बनाने के लिए, वो आर और बैड को, आर और बैड का कोड निकाल के इसके कोड को यहां से रिमूव करते हैं, फिर ये डिसाइड करते हैं कि दे के लिए कोड ये वाला वर्ड होगा या फिर ये कोड होगा। लेकिन आपको आगे ऐसा नहीं करना है। अगर आप जल्दी बनाना चाहते हैं, सवाल को चुटकियों में करना चाहते हैं, पांच सेकंड के अंदर करना चाहते हैं, तो उसको बनाने का एक आसान तरीका, जो वर्ड जितनी बार आएगा उसका कोड उतनी ही बार होगा। तो दे कितनी बार आया, दे केवल एक बार आया। जब दे इकलौता है तो कोड भी इसका इकलौता ही होना चाहिए। तो इसमें कौन सा कोड ऐसा है जो इकलौता है वो हमें चेक करना है। तो एन ए ना ऑलरेडी किसी के लिए आ चुका है, ये हमारे चूंकि दो बार ये आ चुका है तो ये हमारे दे के लिए कोड नहीं हो सकता है। टी I am Tim कहीं आया है क्या? नहीं आया है। पी टी ओ के ये ऑलरेडी आ चुका है, चूंकि दो बार आया तो ये भी हमारे दे के लिए कोड नहीं होगा क्योंकि दे एक ही बार है। तो इसमें ये इकलौता ऐसा कोड है जो केवल यही आया है, इसका मतलब ये दे के लिए ही कोड होगा। दे के लिए कोड क्या आ जाएगा, तो टिम आ जाएगा। उम्मीद करता हूं आपको यह बात समझ आ गई होगी। अगर आपको समझ में ये चीजें आ गई हैं तो अगले सवाल का आंसर मैं चाहता हूं आप मुझे कमेंट बॉक्स में दें। इस सवाल का एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। कैसी लगी क्लास मुझे एक बार जरूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी तो क्लास को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ साथ शेयर भी कर दीजिए। धन्यवाद।